Yes. तो स्टूडेंट्स हम लोग आज बात करेंगे next is polarization and polarizability ठीक है ना? इन दो टर्म्स की अपन बात करेंगे। तो देखो, जो पोलराइजेशन वर्ड है ना it is totally related to metal ion ठीक है? मेटल आयन और ये भी बच्चों में स्पेसिफिक करता हूँ कि जो पोलराइजेशन वर्ड है है ना, इसको अपन स्पेसिफिक बच्चों यूज़ करते हैं एस ब्लॉक जो आपके एक्टिव मेटल्स होते हैं। एक्टिव मेटल्स कहाँ पे मिलते हैं? एस ब्लॉक के अंदर, ठीक है? बाकी डी ब्लॉक के अंदर भी मेटल्स होते हैं बट वो एक्टिव नहीं होते हैं। एक्टिव का मतलब है कि इजी इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज़ करते हैं। तो polarization word is used for metal ion ठीक है? और जो पोलराइजेबिलिटी बच्चों वर्ड है it is used for anion it is used for anions तो जो भी एनायंस होते हैं, उसके लिए अपन क्या बच्चों वर्ड यूज़ करेंगे? पोलराइजेबिलिटी तो पोलराइजेशन एंड पोलराइजेबिलिटी ठीक है? इसके अकॉर्डिंग बच्चों, मैं यहाँ पे डिस्कस करने वाला हूँ। आपका एक फजान रूल का कॉन्सेप्ट आता है, वो भी आपको भी देखने को मिलेगा। लेकिन उसके पहले बताता हूँ मैं कोवलेंट करेक्टर के बारे में, ठीक है? तो समझते हैं। तो देखो बेसिक बच्चों पॉइंट क्या है कि जब कोई पर्टिकुलर मेटल आयन जैसे यहाँ पे देखो आपको दे रखा है this is the sodium ion ठीक है ना? इससे इसके सामने आपको दे रखा है सीएल आयन है ना? दोनों के बारे में बात करते हैं। तो बच्चों सोडियम जो आयन है फ़र्स्ट में सोडियम के सामने क्लोरीन है, यहाँ पे मैग्नीशियम के सामने आपको दे रखा है क्लोरीन ना? दिस इज़ क्लोराइड यहाँ पे एल्यूमिनियम प्लस थ्री है, इसके सामने दे रखा है सीएल माइनस तो जिसके पास चार्ज डेंसिटी मैक्सिमम होगा, ठीक है? तो सोडियम के बच्चों बात करते हैं तो यहाँ पे से प्लस वन चार्ज है, मैग्नीशियम की बात करते हैं प्लस टू चार्ज है, एल्यूमिनियम की बात करते हैं प्लस थ्री चार्ज है। तो जिसके पास पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी, भाई मेटल आयंस की बात कर रहे हैं और मेटल आयन के लिए अपन पोलराइजेशन वर्ड यूज़ करते हैं, polarizability is used for, it is technical word, it is used for anions, ठीक है? तो मेटल आयन क्या करेगा, सामने का जो एनायन है तो उस एनायन की जो निगेटिव चार्ज डेंसिटी है उसको अपनी तरफ़ अट्रैक्ट करेगा, ठीक है? अब कौन अट्रैक्ट करेगा, तो जिसके पास बच्चों पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी मैक्सिमम होगी। आप ध्यान दो, जिस पर्टिकुलर मेटल आयन के पास पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी की वैल्यू मैक्सिमम होगी, वो उतना ही तेज़ी से सामने का जो हैलाइड आयन है, सामने का जो एनायंस है, उनकी निगेटिव चार्ज डेंसिटी को अपनी तरफ़ बच्चों पुल करेगा। समझ में आया? जब वो पुल करेगा तो पुल करने पे क्या होगा, यहाँ पे कुछ ना कुछ निगेटिव चार्ज डेंसिटी बच्चों अब यहाँ से शेयर्ड होनी स्टार्ट हो जाएगी। जो निगेटिव चार्ज डेंसिटी है ना, ये बच्चों इस एल्यूमिनियम की तरफ़ शिफ्ट हुई है, बिकॉज़ एल्यूमिनियम के पास जो पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी है वो कहीं ना कहीं बच्चों सोडियम और मैग्नीशियम से मैक्सिमम है, जिसकी वजह से एल्यूमिनियम काफी तेजी से सीएल माइनस की निगेटिव चार्ज डेंसिटी को पुल करेगा अपनी साइड। और जब बच्चों पुल करेगा तो इसको यहाँ पे नया वर्ड अपन यूज करते हैं शेयरिंग।
तो एक्चुअली हुआ क्या है कि जो Cl ने अपनी नेगेटिव चार्ज डेंसिटी को टुवर्ड्स एल्यूमिनियम शिफ्ट किया है। क्यों शिफ्ट किया है? Because aluminium के पास पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी मैक्सिमम थी as compare to magnesium and sodium. Sodium ने क्यों नहीं किया Cl minus को? किया, बट बहुत ही देखो स्मॉल अमाउंट में किया है, है ना, और मैग्नीशियम ने थोड़ा ज्यादा किया है, बट इतना नहीं किया है कि मैग्नीशियम के साइड ये शिफ्ट हो जाए। और यहाँ पे इस एल्यूमिनियम के पास पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी मैक्सिमम थी, तो उसने Cl minus की निगेटिव चार्ज डेंसिटी को बच्चों पुल किया अपनी साइड में। ये बात समझ में आ गई। जब वो पुल करेगा तो पुल करने के बाद बच्चों यहाँ पे ट्रांसफर का कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएगा और यहाँ पे एक नया वर्ड आएगा शेयरिंग। क्या वर्ड आएगा? शेयरिंग। तो क्लोरीन ने अपनी निगेटिव चार्ज डेंसिटी को शेयर किया है टुवर्ड्स एल्यूमिनियम। तो जितना बच्चों पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी कैटायन के पास ज्यादा होगी तो वहाँ पे वो मेटल आयन अपने पोलराइजेशन को मैक्सिमम शो करेगा, ठीक है। तो मैक्सिमम जब बच्चों शो करेगा तो इसका मतलब ये कंफर्म हो चुका है कि वहाँ पे शेयरिंग का करेक्टर बच्चों मैक्सिमम, और जहाँ पे शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होता है वहाँ पे कोवलेंट बॉन्ड का जनरेशन होता है। तो उस आयनिक बॉन्ड के अंदर कोवलेंट बॉन्ड आपका जनरेट होगा। ये पूरी बात समझ में आ गई। तो देखो मैंने यहाँ पे स्टेटमेंट लिखा है, क्या लिखा है कि अगर मैं बच्चों में बात करूँ पोलराइजेशन के टर्म को लेके तो सबसे ज्यादा पोलराइजेशन कहाँ पे होगा? देखो ये एक्स है, ये वाई है, यहाँ पे जेड है। तो सबसे अधिक पोलराइजेशन कहाँ देखने को मिलेगा? तो ये लास्ट वाले केस में जहाँ पे जेड दिख रहा है, तो इसमें पोलराइजेशन मैक्सिमम हुआ है, उससे कम वाई में, सबसे कम एक्स में, ठीक है। ये पूरी बात समझ में आ गई। तो polarization is directly proportional to radius of anion divide by radius of cation. तो इसमें बोला क्या गया है कि कैटायन का साइज जितना ज्यादा छोटा होगा तो उस कैटायन के पास जो चार्ज डेंसिटी होगी, पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी, वो मैक्सिमम होगी। जब पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी मैक्सिमम होगी तो वो इजीली क्या करेगा, वो सामने वाले एनायन की नेगेटिव डेंसिटी को विड्रॉ कर लेगा। तो एक बात कंफर्म कि पोलराइजेशन अगर बच्चों होना है तो पोलराइजेशन वाले केस में रेडियस ऑफ एनायन कैसा होना चाहिए आपका, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो रेडियस ऑफ एनायन बच्चों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल मतलब मैक्सिमम एनायन का साइज बड़ा से बड़ा होना चाहिए अगर पोलराइजेशन कराना है आपको, और कैटायन का साइज आपका मिनिमम होना चाहिए, तभी पोलराइजेशन आपका बेटर होगा। जब मैं आपको फिर से रिपीट करता हूँ, कैटायन का साइज बच्चों छोटा होना चाहिए और एनायन का साइज आपका मैक्सिमम होना चाहिए, तभी बेटर पोलराइजेशन होगा। और कौन करेगा पोलराइजेशन? कैटायन करता है, ठीक है। और जब वो नेगेटिव चार्ज डेंसिटी बच्चों टुवर्ड्स कैटायन की तरफ शिफ्ट होगी तो उसमें एनायन के लिए बच्चों वर्ड यूज करते हैं पोलराइजेबिलिटी। समझ में आ गया? तो अच्छा पोलराइजेशन कब होगा? कैटायन का साइज छोटा होना चाहिए, एनायन का साइज बड़ा होना चाहिए, ठीक है। जब ऐसा होगा तो वहाँ पे कोवलेंट करेक्टर की वैल्यू मैक्सिमम हो जाएगी, डेफिनेटली कोवलेंट करेक्टर उस आयोनिक कंपाउंड में कोवलेंट करेक्टर की वैल्यू मैक्सिमम हो जाएगी। अब मैं, और इसमें ये भी पॉइंट है कि direct polarization directly proportional to charge on cation, polarization directly proportional to charge on anion. तो देखो मैं दो बातें करूँगा, रेडियस के रिस्पेक्ट में क्या होना चाहिए, कैटायन का रेडियस सबसे छोटा होना चाहिए, एन का रेडियस बड़ा होना चाहिए। इन केस ऑफ चार्ज अगर क्वेश्चन आता है तो चार्ज दोनों पे ही अधिक से अधिक होना चाहिए, तो पोलराइजेशन बेटर होगा। तो मैं आपसे पूछता हूँ कि बच्चों पहला कंपाउंड था NaCl, ठीक है ना, सेकेंड कंपाउंड था आपका MgCl2 and third compound is AlCl3। तो मुझे बताओ कौन सा कैटायन सबसे अधिक पोलराइजेशन को शो करेगा? तो आंसर होगा aluminium. Aluminium plus three maximum बिल्कुल शो करेगा पोलराइजेशन को। पोलराइजेशन का ऑर्डर, पोलराइजेशन पावर का ऑर्डर ये बनेगा Al plus three maximum, then magnesium plus two आएगा और सबसे कम आपका सोडियम प्लस। लेकिन जब मैं पूछूँ पोलराइजेबिलिटी, तो पोलराइजेबिलिटी में तीनों हैलाइड्स बच्चों बराबर ही है, है ना, तीनों हैलाइड्स बराबर है। तो पोलराइजेबिलिटी किस पे डिपेंड करती है? कैटायंस के साइज के ऊपर भी। तो कैटायन का साइज बच्चों जहाँ पे छोटा कौन सा एल्यूमिनियम वाला, उस पर चार्ज डेंसिटी पे भी मैक्सिमम है, जिसकी वजह से पोलराइजेबिलिटी लास्ट वाले केस में सबसे ज्यादा हो रही है, ठीक है। तो मैं कोवेलेंट करेक्टर की बात करूँ तो सबसे ज्यादा कोवेलेंट करेक्टर कहाँ देखने को मिलेगा? तो वो मिल जाएगा आपको AlCl3 के साथ सबसे ज्यादा कोवेलेंट करेक्टर, फिर आपको मिल जाएगा MgCl2 के साथ, और सबसे लीस्ट आपको मिलेगा NaCl। तो NaCl perfectly यहाँ पे मिलेगा आयोनिक कंपाउंड, बट AlCl3, तो ये बात आपको समझ में आई कि किसी भी आयोनिक कंपाउंड में कोवेलेंट करेक्टर कैसे निकाला जाता है with the help of polarization power and polarizability, और ये किस पे डिपेंड करता है वो आपके सामने रिलेशन को यहाँ पे एक्सप्लेन किया गया है। सभी को बात समझ में आई। अब बच्चों चलो एक और नया कॉन्सेप्ट लेते हैं यहीं पे कि जैसे मान लो यहाँ पे आपका एल्यूमिनियम दे दिया था, या एफ माइनस है, ये भी एल प्लस थ्री है, सी एल माइनस है, यहाँ पे आपका है ए एल प्लस थ्री, यहाँ पे आपका बी आर माइनस है। तो अब बताओ पोलराइजेशन कहाँ पे ज्यादा होगी? तो पोलराइजेशन के टर्म में आपको ध्यान रखो। अब मैंने क्या किया है कि कैटायन के साइज को इक्वल कर दिया है, यहाँ पे मैंने कैटायन के साइज को इक्वल कर दिया है। जब कैटायन के साइज को मैंने इक्वल कर दिया है तो नाउ पोलराइजेशन वर्ड बच्चों डिफाइन अब नहीं होगा, बिकॉज वो तीनों केस में बराबर होने वाला है, अट्रैक्शन कैटायन बराबर करेगा, बट जो साइज ऑफ एनायन है दैट विल डिफाइन, मतलब polarizability, now polarizability will define कि कहाँ पे कोवेलेंट कैरेक्टर ज्यादा देखने को मिलेगा। तो बच्चों देखो फ्लोरीन बहुत छोटा साइज का होगा, इलेक्ट्रॉन देगा ही नहीं तो कोई पोलराइजेशन नहीं। सी इलेक्ट्रॉन देना चाहेगा थोड़ा सा, ठीक है शिफ्ट किया है, बट ब्रोमीन का साइज सबसे बड़ा होगा, वो आराम से देखो ओवरलैपिंग कर रहा है, दिख रहा है आपको ये आधा सेक्शन इधर ब्रोमीन के देखो नेगेटिव चार्ज डेंसिटी कुछ एल्यूमिनियम की तरफ शिफ्ट हुई है ना, तो मतलब यहाँ पे शेयरिंग हो चुकी है। तो सबसे बड़ा साइज किसका है? ब्रोमीन का, जिसकी वजह से polarizability of bromide ion will be maximum with the aluminium ion. So that's why बच्चों बोल सकते हैं कि सबसे ज्यादा कोवेलेंट करेक्टर कहाँ मिलेगा? इस लास्ट कंपाउंड में। तो आप देख सकते हो ई एल एफ थ्री का सबसे कम है कोवेलेंट करेक्टर, फिर उससे आपका E L C L three का अधिक है और E L B R three का सबसे अधिक मिला। तो आपको ये बात समझ में आ गई कि कोवेलेंट करेक्टर का अगर आपको सीक्वेंस आता है तो आप इसी ढंग से सॉल्व करो।
ये कॉन्सेप्ट सभी बच्चों क्लियर हुआ? यस। नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट बच्चों आता है सॉल्युबिलिटी ऑफ आयोनिक कंपाउंड। तो आयोनिक कंपाउंड की सॉल्युबिलिटी बिल्कुल बच्चों उस पोलराइजेशन पावर पे डिपेंड करेगी, और वहाँ से भी आंसर बनता है कि जिसके पास आयोनिक करेक्टर ज्यादा होगा वो वाटर मॉलिक्यूल में इजीली सॉल्युबल होगा, लाइक डिजॉल्व लाइक, और जिसके पास आपका आयोनिक करेक्टर ज्यादा होगा वो तो सॉल्युबल होगा ही, जिसके पास कोवेलेंट करेक्टर ज्यादा होगा वो सॉल्युबल नहीं होगा। ठीक है, तो अब मैं ना पिछले वाले स्क्रीन को आपको फिर से एक्सप्लेन करता हूँ कि मान लो बच्चों एक क्वेश्चन आ गया कि NaCl है और MgCl2 है और AlCl3 है, तो सबसे अधिक सॉल्युबिलिटी किसकी होगी बताओ? वाटर मॉलिक्यूल्स में सबसे अधिक सॉल्युबिलिटी किसकी होगी? तो जिसका आयोनिक करेक्टर मैक्सिमम होगा, बिल्कुल सही, NaCl की सॉल्युबिलिटी सबसे ज्यादा होगी, मतलब वाटर मॉलिक्यूल में solubility first, then second, then third, this is the correct order. अब मैं पूछूँ कि चलो इन कंपाउंड्स के बारे में बताओ सबसे ज्यादा, अ, सॉल्युबिलिटी, अ, किसके साथ होगी बच्चों वाटर मॉलिक्यूल्स में, तो आप देखो सबसे अधिक हो जाएगी जहाँ पे आयोनिक करेक्टर होगा, यस AlF3, बिल्कुल सही है, है ना, तो AlF3 का मैक्सिमम हो जाएगा, उसके बाद आपका हो जाएगा AlCl3, और सबसे कम बच्चों सॉल्युबल होगा AlBr3। क्यों? क्योंकि AlBr3 के पास no doubt AlBr3 is ionic compound, बस उसके पास कोवेलेंट कैरेक्टर जनरेट हो चुका है, है ना, इस थ्योरी के अकॉर्डिंग, जिसकी वजह से उसकी सॉल्युबिलिटी सबसे कम होगी वाटर मॉलिक्यूल्स में। कॉन्सेप्ट समझ में आया? तो ऐसे भी क्वेश्चंस आते हैं पोलराइजेशन पावर एंड पोलराइजेबिलिटी पे। ये हम लोगों ने पहले भी पढ़ा है कि factors affecting solvation energy discuss किया था बेटा। सॉल्वेशन एनर्जी क्या होगी? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू चार्ज का मल्टीप्लिकेशन, कैटायंस एनायंस के चार्ज का मल्टीप्लिकेशन और रेडियस का इनवर्सली प्रोपोर्शनल। ये अपन ने पढ़ा था। नेचर ऑफ सॉल्वेंट को भी डिस्कस किया था, जहां मैंने बताया था कि बच्चों वाटर का डायइलेक्ट्रिक कांस्टेंट वैल्यू सबसे ज्यादा होती है, तो इसलिए it will work as polar solvent, और इसमें सभी के सारे जितने भी सॉल्यूट्स होते हैं वो डिसॉल्व होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बच्चों आते हैं सॉल्युबिलिटी। तो इसको भी हम लोगों ने पढ़ा था, एक बार फिर से देख लेते हैं। साइज ऑफ हाइड्रेटेड आयंस, तो हाइड्रेटेड आयन का साइज सबसे अधिक कहाँ पे होगा? तो जहाँ पे चार्ज डेंसिटी ज्यादा होगी, तो greater the hydration of ions greater will be its hydrated radius. मतलब बच्चों जैसे लिथियम की बात करी जाए और सोडियम की बात करी जाए, दोनों बिलोंग फ्रॉम एस ब्लॉक ना, एस ब्लॉक के फर्स्ट डे से, लेकिन इन दोनों में साइज किसका छोटा होगा? तो लिथियम का साइज छोटा होगा। तो इसकी बच्चों चार्ज डेंसिटी क्या होगी? सबसे ज्यादा होगी। तो जब जिसके पास पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी ज्यादा होगी तो इसके आसपास बच्चों नंबर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स का जो अटैचमेंट होगा वो ज्यादा होगा as compare to sodium ion. ये बात समझ में आ गई। तो अगर ये पॉजिटिव में है तो यहाँ पे माइनस प्लस माइनस प्लस इस तरीके से बहुत सारे वाटर मॉलिक्यूल ज्यादा लगेंगे, तो यहाँ पे रेडियस क्या होगी, उतनी ही ज्यादा आपको देखने को मिलेगी।
तो ये लिखा है size of added ion depends upon charge density. Next आपका मोबिलिटी ऑफ आयंस। तो मोबिलिटी ऑफ आयंस का मतलब बच्चों जहां पे कम वाटर मॉलिक्यूल्स लगेंगे जिस आयंस के पास, उसकी मोबिलिटी सॉल्वेंट में उतनी ही ज्यादा होगी। तो जिसकी, जिसके पास हाइड्रेटेड आयंस कम होंगे, जिसकी चार्ज डेंसिटी कम होगी, तो मैं पूछूं बच्चों लिथियम आयन और सोडियम आयन दोनों में से आयनिक मोबिलिटी किसकी ज्यादा होगी, तो आंसर होगा सोडियम आयन की। क्यों? क्योंकि सोडियम आयन के पास पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी कम है, जिसकी वजह से उसमें कम वाटर मॉलिक्यूल्स लगेंगे तो वो आसानी से चल फिर सकता है। वैसे इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस की बात करें तो electrical conductance related to mobility, so follow the same order. तो जिस तरीके से मोबिलिटी डिफाइन होती है वैसे इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस भी है, दोनों का सेम ऑर्डर है। तो जिसकी चार्ज डेंसिटी कम उसका इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस भी आपका ज्यादा। तो देखो आपको देखो ये एल्कली मेटल्स का सीक्वेंस दे रखा है, lithium ion, sodium ion, aqueous के साथ potassium ion, rubidium, caesium. Caesium का चार्ज डेंसिटी सबसे छोटी होगी क्योंकि साइज बहुत बड़ा है, साइज बड़ा है तो पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी आपकी कम होने वाली है, जिसकी वजह से caesium ion easily water molecules में ट्रेवल कर सकता है। That's why इसकी मोबिलिटी भी ज्यादा होगी सीजियम की और इलेक्ट्रिकल कंडक्टेंस भी काफी ज्यादा होगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट बच्चों बात करते हैं, ये हम लोग लैटिस एनर्जी और सॉल्वेशन एनर्जी के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ठीक है ना। तो मैंने बताया था लैटिस एनर्जी का बच्चों रिलेशन कुछ यूं होता है, one divide by R plus और प्लस आर माइनस, ये रिलेशन। और सॉल्वेशन एनर्जी बिल्कुल एक जैसा होता है फॉर्मूला, बट यहाँ पे इंडिविजुअल होता है रेशियो, कैटायन का रेशियो प्लस एनायन का रेशियो। प्लीज इसको ध्यान रखना, क्वेश्चंस इसी फॉर्मूले पे भी आ सकता है, है ना। डिफरेंस यहाँ पे बच्चे फंस सकते हैं, आप इसको ध्यान रखो प्लीज, है ना। सॉल्वेशन में अलग-अलग करते हैं और लैटिस एनर्जी के अंदर हम वन डिवाइड बाई पूरा लेते हैं। Next greater the difference between radii greater will be the solubility, ठीक है। तो अब इसके ऊपर भी आप देख सकते हो सबसे अधिक सॉल्युबिलिटी किसकी होगी, तो बच्चों डिफरेंस, तो रेडियस का साइज जितना ज्यादा होगा, अब देखो सीजियम बहुत बड़ा साइज का है, फ्लोरीन बहुत छोटा सा है, है ना। इसकी बात करें सीजियम क्लोराइड, सीजियम ये इतना बड़ा साइज का है, क्लोरीन थोड़ा और बड़ा हो जाएगा। इसमें सीजियम इतना बड़ा साइज का है, ब्रोमीन और बड़ा हो गया। सीजियम आयोडाइड में दोनों ही बच्चों के यहाँ बराबर साइज के हैं, तो बराबर साइज के हैं तो परफेक्ट बॉन्ड बनने वाला है, तो वो ब्रेक ही नहीं होगा इजिली। तो caesium iodide perfect ionic compound develop करेगा। लेकिन सीजियम फ्लोराइड वाले केस में अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो यहाँ से आपको अब समझ में आना चाहिए कि आप पोलराइजेशन पावर से भी निकाल सकते हो, पोलराइजेबिलिटी से भी निकाल सकते हो, वो भी एक लॉजिक है। बट यहाँ पे आप दो तो सबसे बड़ा जो देखो यहाँ पे रेडियस का डिफरेंस, यहाँ रेडियस का डिफरेंस काफी ज्यादा आएगा, जहाँ मतलब कैटाइंस और एनायन की रेडियस का डिफरेंस जितना ज्यादा होगा वहां पे सॉल्युबिलिटी उतनी ही आपको क्या मिलेगी, ज्यादा देखने को मिलेगी। बात समझ में आ रही है, क्लियर?
तो सबसे ज़्यादा सॉल्युबिलिटी किसकी होगी? सीजियम फ्लोराइड की। डिफरेंस देखना है, डिफरेंस दोनों का एडिशन नहीं, एडिशन देखेंगे तो सबसे बड़ा सीजियम आयोडाइड का हो जाएगा, दोनों बड़े साइज का है। ये सबसे बड़ा साइज का सीजियम फ्लोरीन बहुत छोटा होगा, डिफरेंस अधिक यही मिलेगा ना, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखो, अब यहाँ से क्वेश्चंस बच्चों जेई के लिए भी इंपॉर्टेंट है एज वेल एज NEET के लिए भी। जो मैं आपको स्टेटमेंट दे रहा हूँ ये सब एनसीईआरटी बेस्ड है, तो फटाफट से इनको अपन देखो देख लेते हैं, ठीक है ना। तो हम लोग बच्चों सिर्फ फोकस करेंगे डेल्टा आर के ऊपर और हम लोग फोकस करेंगे साइज के ऊपर, ठीक है। जो भी बच्चे ज्वाइन नहीं उनको बोल दो यार प्लीज, हम साइज के ऊपर भी डिफाइन करेंगे, ठीक है ना। तो मैं अब सिंपली बोलूँगा कि जितना बड़ा साइज ऑफ कैटाइन, ठीक है ना, और उतना बड़ा साइज ऑफ एनाइन, तो वहाँ पे बॉन्डिंग परफेक्ट होगी, उसकी सॉल्युबिलिटी सबसे कम होने वाली है। आपको मैं ध्यान देता हूँ, ध्यान दो बेटा, Lithium fluoride, lithium chloride, L I C L, L I B R, L I I, तो सबसे ज्यादा सॉल्युबिलिटी किसकी होगी, तो किस बेस पे निकालेंगे, आप देख सकते हो साइज और डिफरेंस, ठीक है ना। तो डेल्टा आर के बेस पे तो सबसे ज्यादा डिफरेंस कहाँ मिलने वाला है, लिथियम आयोडाइड के। लिथियम बहुत छोटा साइज का होगा, आयोडीन सबसे बड़ा साइज का होगा, तो कैटायंस एनायंस का जो डिफरेंस आएगा वो सबसे अधिक कहाँ मिलेगा, लिथियम आयोडाइड के साथ। समझ में आ गया? तो सबसे अधिक सॉल्युबिलिटी किसकी होने वाली है, इसी की होगी। क्लियर हो गया ना? बिल्कुल, यस, ओके। दूसरा, पोलराइजिंग पावर के बेस पे भी तो निकाल सकते थे, उसके बेस पे भी डिफाइन कर सकते हो, बट आप डेल्टा आर के बेस पे आप ध्यान दो सिर्फ अभी। Next N A F, N A C L, N A B R, N A I, तो डिफरेंस कहाँ पे अधिक मिलेगा, एन ए आई के साथ। ये ऑर्डर आपको समझ गया होगा। ओके, नेक्स्ट देखो एल आई आई, ठीक है, और इसके साथ देखेंगे तो साइज ऑफ डेल्टा आर की बच्चों वैल्यू यहाँ पे तक मिलेगी सीजियम फ्लोराइड में। यस, नेक्स्ट है आपका caesium fluoride, C S C L, C S B R, C S I. इसमें अगर आप देखोगे तो सबसे बड़ा साइज डेल्टा आर बच्चों कहाँ पे देखने को मिलेगा, सी एस एफ के साथ। सी एस एफ के साथ ही मिलेगा। सीजियम बहुत बड़ा होगा, ठीक है, फ्लोरीन बहुत छोटा होगा, तो साइज डिफरेंस यहाँ तक मिलेगा, तो आपका ये ऑर्डर हो जाएगा। नेक्स्ट आप यहाँ पे देखो लिथियम आयोडाइड, तो देखो इसका भी आंसर आपको मिल गया। तो delta R is important, delta R के बेस पे आप बिल्कुल सॉल्व कर सकते हो, कोई कंफ्यूजन नहीं। नेक्स्ट बच्चों बेरिलियम हाइड्रोक्साइड, यहाँ पे बेरियम हाइड्रोक्साइड OH माइनस तो बच्चों वैसे छोटा साइज का होता है और बेरियम सबसे बड़ा साइज का, आप ध्यान दो OH माइनस आया ना स्मॉल साइज का होता है, आप ध्यान रखना, ठीक है ना, स्मॉल साइज का। तो सबसे डिफरेंस कहाँ पे मिलेगा, barium hydroxide more solubility. Next देखो लिथियम हाइड्रोक्साइड, इधर भी आपको मिलेगा सीजियम हाइड्रोक्साइड की मोर सॉल्युबिलिटी। नेक्स्ट देखो BSO4, ना, मैग्नीशियम। अब यहाँ देखो आप, तो इस बात को आप ऑब्जर्व करो कि जो बेरियम और सल्फेट, इसमें से सल्फेट जो है बच्चों वो बिगर साइज का है। Hydroxide is small size and hydride is also small size, ये दोनों स्मॉल साइज के होते हैं, लेकिन जो सल्फेट है वो आपका बिगर साइज का है, कार्बोनेट बिगर साइज का, बाइकार्बोनेट बिगर साइज के, ठीक है ना, वो सब बिगर साइज के होते हैं। ये बड़ा साइज का है, बेरियम भी बड़ा साइज का, तो यहाँ डिफरेंस नहीं आएगा, यहाँ पे डिफरेंस सबसे बड़ा होगा, इसलिए B S O four solubility सबसे ज्यादा। नेक्स्ट देखो बच्चों, L I C L four, यहाँ से C L O four minus one, ठीक है, तो सबसे बड़ा डिफरेंस ये कैसा होता है, बिगर साइज का होता है। ये जो आयन दे रखा है एनायन, ये बिगर साइज का है, तो बिगर साइज का एनायन, स्मॉल साइज का आयन, बहुत बड़ा डिफरेंस, आपका ही ऑर्डर बन जाएगा। कितने बच्चों को ये बात समझ में आई? देखो एज इट इज क्वेश्चंस आपके आते हैं, ये एनसीईआरटी का पूरा आपका एक्सप्लेनेशन है, जहाँ पे आप सिर्फ डेल्टा आर के बेस पे देखो हमने सारे के सारे आंसर निकाल दिए। क्लियर हुआ सभी को? ओके डन। नेक्स्ट पॉइंट लेते हैं, सॉल्युबिलिटी ऑफ आयनिक कंपाउंड्स। तो ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। आ, दो पॉइंट हैं, radius of cation, radius of anion, अगर बच्चों बराबर होती है then we will look toward charge, charge की तरफ अपन मूव करेंगे, ठीक है ना। आप ध्यान देना, तो वहाँ पे Q1 और Q2, जहाँ पे चार्ज आपका जितना ज्यादा हो जाएगा वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू सॉल्युबिलिटी होता है, आप इसको ध्यान रखना। जब साइज ऑफ कैटाइन एनायन बराबर हो जाए, जब एनायन का साइज बच्चों बड़ा हो कैटाइन से, तो उस, उस केस में कोई डाउट नहीं है, आप सिर्फ निकालो radius of anion minus radius of cation, जो भी अपन बार बार कर रहे थे, याद है क्वेश्चन अभी किया था अपन ने। अब मान लो कहीं रेडियस ऑफ कैटाइन बराबर आ जाए तो अपन चार्ज की तरफ जाएँगे, है ना। चार्ज प्लीज ध्यान रखो, charge Q one Q two निकालेंगे, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू सॉल्युबिलिटी, और सॉल्व हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो बात करते हैं कोवलेंट बॉन्ड। हम लोगों ने आयनिक बॉन्ड लगभग कवर कर दिया है, ठीक है, आयनिक बॉन्ड्स के बारे में, और उसके जो एप्लीकेशन थे वो भी आपके फिनिश हो चुके हैं। अब देखो हम लोग बात करेंगे कोवलेंट बॉन्ड की तरफ, ये इंपॉर्टेंट है। तो कोवलेंट बॉन्ड बच्चों है the bond which is formed by mutual sharing of electrons. Mutual sharing is important, ठीक है ना। यहाँ पे शेयरिंग होगी, ट्रांसफर नहीं होगा। किसी एक डायरेक्शन के अंदर बच्चों शेयरिंग होगी, किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में शेयरिंग होगी, तभी अपन बोलते हैं कि कोवलेंट बॉन्ड बच्चों कैसा होता है, डायरेक्शनल बॉन्ड होता है। Covalent bond is directional bond, ठीक है, ध्यान रखना। क्योंकि यहाँ पे एक्स, यहाँ पे ऑर्बिटल्स की ओवरलैपिंग होने वाली है। जैसे बच्चों देखो यहाँ पे एक हाइड्रोजन का एटम ये रहा, दूसरा एटम ये है, दोनों आपस में कंबाइन करके बिल्कुल सिंपल आपके यहाँ पे बना सकते हैं एच एच। तो एच ने क्या किया बच्चों, एक इलेक्ट्रॉन को देखो, इलेक्ट्रॉन इसने इसको शेयर किया, इसने इसको शेयर किया, तो एक बॉन्ड बन जाएगा शेयरिंग से। जैसे देखो फ्लोरीन ने शेयर किया, जैसे ऑक्सीजन ने शेयर किया है, है ना। इसी तरीके से बाकी जैसे कार्बन है, ये कार्बन बच्चों इसको देगा, इसको शेयर करेगा, यहाँ शेयरिंग करेगा, इधर शेयरिंग करेगा, तो यहाँ से देखो आपको सी एच फोर देखने को मिल जाएगा। यहाँ से देखो आपको वाटर मॉलिक्यूल है, तो यहाँ भी बच्चों शेयरिंग हुई है, बाकी आपका लोन पेयर, ठीक है ना। तो पूरी तरीके से यहाँ पे जहां जहां आपको म्यूचुअल शेयरिंग देखने को मिलेगी एटम्स के बीच में, उसे बोलते हैं अपन कोवेलेंट बॉन्ड। तो ध्यान से देखते हैं बच्चों कोवेलेंट बॉन्ड के ऊपर नेक्स्ट कॉन्सेप्ट। तो इसमें बेसिक पॉइंट का है शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, यस। अब इसमें एक नया पॉइंट मैं आपको और बताता हूँ जो बहुत ही अच्छा है कि बच्चों जो दो एटम्स आपके डायरेक्टली अटैच हैं, टू एटम्स डायरेक्टली अटैच होंगे, ठीक है। मान लो एक एटम ए है, एक एटम बी है, ये दो एटम्स बच्चों आपस में अटैच्ड हैं, तो हमें पता करना है कि ये बॉन्ड कोवेलेंट है कि नहीं है। तो we will check difference in electronegativity. और आपको मैंने क्लास में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बारे में फिर से बताया, आपको पीरियोडिक टेबल में पढ़ाया था और अभी जो आपका चल रहा है ऑर्गेनिक उसके अंदर भी मैंने एक्सप्लेन किया है, ठीक है ना। तो यहाँ पे डिफरेंस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बच्चों एक्स माइनस एक्स भी करेंगे, अगर उसकी बच्चों वैल्यू क्या होती है 0.4 से अधिक आ जाती है, आप ध्यान दो बिल्कुल समझ में आएगा, ठीक है। तो 0.4 से अगर अधिक आती है तो मतलब वो आपका जो बॉन्ड होगा वो आयनिक बॉन्ड होगा, ठीक, जिसको अपन बोलेंगे पोलर कोवेलेंट बॉन्ड। पीसीबी का मतलब पीसीबी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी नहीं है, this is polar covalent bond, this is polar covalent bond. तो अगर आपका difference electronegativity of two adjacent atom that will be greater than 0.4, then it is called polar covalent bond. Not only covalent bond, वहां पोलरिटी जनरेट हो जाएगी। और अगर बच्चों आपका difference electronegativity of two atoms if it is less than और इक्वल टू 0.4, 0.4 के बराबर होता है या 0.4 से छोटा होता है, तो वहां पे बच्चों मिलेगी इक्वल शेयरिंग। इक्वल शेयरिंग का मतलब 100% मिलेगा आपको क्या, कोवेलेंट बॉन्ड। 100% कोवेलेंट बॉन्ड आपको देखने को मिलेगा। ये बात आपको सभी को समझ में आ रही है। आप कैसे डिफाइन कर सकते हो कि सर दोनों कोवेलेंट बॉन्ड है but which one is polar and which one is non polar, 100% covalent होगा। तो we will check कि वहां पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, जैसे बच्चों में बात करूं फास्फोरस और हाइड्रोजन, तो मैंने क्लास में भी बताया था एक दिन पहले बच्चों, फास्फोरस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.1, हाइड्रोजन कितनी होती है 2.1, हम लोगों ने हमेशा पढ़ा है, है ना, हिंदुस्तान पेट्रोलियम ना, एचपी हिंदुस्तान पेट्रोलियम। तो अब इन दोनों के देखो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बराबर है, तो जो बीच का बॉन्ड बन रहा है this bond is 100%, this bond is 100% covalent bond, इसमें कोई पोलरिटी नहीं आने वाली है। समझ में आ रहा होगा। अगर 0.4 से अधिक हो जाएगी तो पोलर कोवेलेंट बॉन्ड, 0.4 के बराबर इक्वल होगी तो बोलेंगे अपन इक्वल शेयरिंग, मतलब 100%। तो now we will check some with example. जैसे बच्चों मैंने बोला क्लोरीन के बारे में, अब ध्यान दो, है ना, सी एल सी एल लिखा है, अभी क्लोरीन क्लोरीन बच्चों लिखा है तो बाकी दो को लोन पेयर्स ये इस तरीके से बनाए गए हैं, है ना, और दो इलेक्ट्रॉन्स, एक इसका इलेक्ट्रॉन बच्चों यहाँ पे आया, एक इसका इलेक्ट्रॉन आया, तो दोनों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बराबर है। अगर बराबर है तो बच्चों आपको समझ में आना चाहिए यहाँ पे कौन सा बॉन्ड होने वाला है, आपका कोवेलेंट बॉन्ड ही बनेगा। तो लिखा है नीचे नॉन पोलर कोवेलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन, तो लिखा नीचे bonding electron shared equally between two atoms, तो no charge on the atom.
समझ में आ गया? नेक्स्ट बच्चों देखो second example is B HCl के बारे में आप ऑब्जर्व करो। जब HCl को मैं देखूँगा तो देखो क्लोरीन के बच्चों ये तीन लोन पेयर्स आपको दिख रहे हैं, बाकी हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन इधर से आया, इधर से क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन आया। तो अब जब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स बच्चों शेयर्ड हुए हैं तो कहीं ना कहीं देखो एक तरफ छोटा एक तरफ मोटा बनाया गया है। आप ध्यान दो उसका साइज देखो ना आप, क्लोरीन वाले केस में क्या था बच्चों, दोनों साइड बराबर साइज का है। अगर आप ऑब्जर्व करो तो ये देखो बिल्कुल इक्वल साइज के एटम था, इधर ये इक्वल साइज के एटम, इधर ओवरलैपिंग, इसको ओवरलैपिंग यूँ। इसकी बच्चों देखेंगे तो देखो ये क्लोरीन देखो बिगर साइज का इस तरीके से है, ये स्मॉल साइज का बनाया गया हाइड्रोजन। तो ऐसा क्यों? क्योंकि बच्चों कहीं ना कहीं ना electron density towards chlorine shift हो चुकी है, electron density towards chlorine shift हो चुकी है। Now it is clear. जब शिफ्ट हो चुकी है तो उस पर बच्चों उसका साइज थोड़ा सा बड़ा बनाया गया है, उस पर चार्ज डेल माइनस होगा, इस पे चार्ज आपका डेल पॉजिटिव होगा हाइड्रोजन पे। तो ये जो बॉन्ड बनेगा, इस बॉन्ड में बच्चों आप देख सकते हो यहाँ से 0.4 से डिफरेंस अधिक आने इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का, क्यों? आप निकालो जरा बच्चों, हाइड्रोजन कितनी होती है 2.1, बिल्कुल सही, और क्लोरीन बच्चों कितनी होगी 3.0। Now subtraction करो जल्दी से, 3.0 माइनस 2.1, आंसर कितना आएगा आपका, वन कितना आएगा, 0.9 आएगा ना। 0.9 आते ही बच्चों 0.4 से अधिक हो गया ना, तो मतलब this is polar covalent bond, PCB, polar covalent bond, confirm है सभी को? यस। इसके बाद बच्चों लेते हैं सी। सी में देखो यहाँ पे सोडियम है और यहाँ पे क्लोरीन है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे बोला आयोनिक बॉन्ड, ये आपको पता है कैसे बच्चों, सोडियम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितनी होती है बताओ जरा, है ना, हाइड्रोजन, लिथियम, सोडियम। हाइड्रोजन के बच्चों कितनी होती है 2.1, और द लिथियम ये कितनी होती है आपकी 1.0, इसकी और कम हो जाती है, इसकी आती है बच्चों कितनी 0.6 के अराउंड कुछ जाती है। सामने है Cl, Cl की बच्चों वैल्यू कितनी होती है 3.0, आप जरा माइनस कर दो, 3.0 माइनस 0.6, मतलब बहुत तगड़ा डिफरेंस आने वाला है 2.4 का, और 2.4 का डिफरेंस मतलब मोर देन 1.7, तो this is perfect ionic bond, है ना, 1.7 से बहुत अधिक है, है ना। एक रेफरेंस में भी लूँगा आप 1.7 का, तो 1.7 से काफी ज्यादा है, तो that's why this is 100% ionic bond. समझ में आ गया? तो लिखा है complete transfer of one और more valence electrons, so full charge on resulting ion, तो दोनों पे आपको चार्ज देखने को मिलेगा। नेक्स्ट बात करते हैं condition for the formation of covalent bond. Covalent bonds को बनाने के लिए हमारी कुछ कंडीशंस हैं, क्या कंडीशंस हैं ध्यान दो। तो पहली कंडीशन बच्चों है जो इंपॉर्टेंट है अपने आप में, कि आपको अगर पहचानना है कि कौन सा एटम बच्चों, कौन सा एटम आपका कोवेलेंट बॉन्ड बनाने के लिए यूज होगा, तो आप ध्यान दो जिसके पास number of valence electrons if it is greater than और is equal to 4, अगर बच्चों बैलेंस इलेक्ट्रॉन्स की वैल्यू 4 और 4 से अधिक हो जाए, अब आपको पता है पूरी पीरियोडिक टेबल के अंदर तो एस ब्लॉक वालों के पास तो एल्कली मेटल्स पे एक इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है ना, बैलेंस इलेक्ट्रॉन्स। एल्कलाइन अर्थ मेटल पे दो होते हैं, तो वो क्या बनाएँगे, आयोनिक बॉन्ड, ठीक है। थ्री बच्चों बोरॉन फैमिली वाले सिर्फ बोरॉन को छोड़ दो, बाकी नीचे सब आयोनिक बनाते हैं, ठीक है। उसके बाद कार्बन फैमिली आ जाओ, तो कार्बन पे कार्बन से स्टार्ट हो जाएगा, carbon, nitrogen, oxygen as well as fluorine. समझ में आ गया। तो फोर और फोर से अधिक अगर बच्चों बैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं तो वो आपकी क्या बनाएँगे, कोवेलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं। नेक्स्ट कम, अब बेटा कंपेयर करते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेस पे, तो देखो मैंने 1.7 बोला था, ये देखो लिखा है 1.7। अगर 1.7 से इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यू अगर बच्चों कम और इक्वल हो जाती है, then it is covalent bond. Two atoms की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का difference if it is less than, if it is less than और इक्वल टू 1.7, then बच्चों वो कंपाउंड कैसा होगा, कोवेलेंट बॉन्ड। कौन सा होगा, कोवेलेंट बॉन्ड। और वहीं पे डेल्टा ई एन की value if it is greater than 1.7, जो अभी निकाला था इनिशियल वाले केस में, याद है 2.4 डिफरेंस, तो वो था आपका आयोनिक बॉन्ड। दो, दोनों कंडीशन क्लियर हुई है आपको, और बिल्कुल क्लियर। पूरी पीरियोडिक टेबल में कौन सा एलिमेंट्स कोवेलेंट बॉन्ड बनाएगा ये भी समझ में आ गया। नेक्स्ट बच्चों, म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। तो mutual sharing is a third condition, ये तो सभी को पता ही होती है कि शेयरिंग शुड बी पॉसिबल, जहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग पॉसिबल हो सके तो वो आपके वहाँ पे क्या करेंगे, कोवेलेंट बॉन्ड का फॉर्मेशन करेंगे टू एटम्स। देखते हैं हम लोग examples of few covalent compounds. जैसे देखो बच्चों ये हाइड्रोजन है, हम्म, आपको दिख रहा है प्रॉपर हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन इलेक्ट्रॉन्स को रिलीज किया है बच्चों इस तरफ से और दूसरे ने यहाँ से, दोनों शेयर किए इक्वल। देखो यहाँ से इक्वल शेयरिंग हो चुकी है और फाइनली आपको मिल गया है एच टू। यहाँ से देखो क्लोरीन के बच्चों बात करेंगे तो इसके पास देखो 287, इसके पास भी 287, के एल एम एन का कॉन्फ़िगरेशन है, तो वहाँ से देखो इसके पास 7 है, इसके पास भी 7 है, तो उसने क्या किया कि जो इलेक्ट्रॉन्स एक अनपेयर्ड था उसने इसको दिया और इसने इसको दिया, तो ये 7 से 8, ये भी 7 से 8, तो देखो बच्चों कुछ इस तरीके से बन जाएगा। तो देखो ये क्लोरीन का बॉन्ड का फॉर्मेशन, तो यहाँ पे जो बॉन्ड बना है it is actually covalent bond. Next आते हैं few more example of covalent bond. जैसे आप अभी बताना ध्यान से बच्चों, जैसे अपन है ना हाइड्रोजन और ऑक्सीजन लिया है, है ना, दो हाइड्रोजन एक ऑक्सीजन, तो यहाँ पे कौन सा बॉन्ड बनेगा बताओ, क्या कोवेलेंट बॉन्ड बनेगा सिर्फ या पोलर कोवेलेंट बॉन्ड बनेगा? तो वाटर मॉलिक्यूल्स के अंदर आपको पता है पोलरिटी, आप डिफरेंस निकाल सकते हो, तो ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बीच में पोलरिटी जनरेट होने वाली, तो दैट्स व्हाई दिस इज लिखा भी देखो unshared electron pair, so that's why formation of PCB, है ना। पीसीबी आपका पीसीबी क्या है, पोलर कोवेलेंट बॉन्ड, ठीक है ना। नेक्स्ट बच्चों देखो यहाँ से अमोनिया के बारे में आप देख सकते हो, ठीक है, देखो डिफरेंस बताया भी है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वैल्यूज दे रखी है, आप डिफरेंस यहाँ से निकाल सकते हो सभी का। तो यहाँ पे भी आपको मिलेगा polar covalent bond as it is in methane. Methane के साथ बच्चों ऐसा नहीं होगा, क्यों? क्योंकि मीथेन में कार्बन की बच्चों 2.5 and for the hydrogen is 2.1। अगर हम सब्ट्रैक्शन करते हैं तो 0.4 आपको मिल जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो अब इस केस में आपको जो बॉन्ड मिलेगा this is 100% pure covalent bond. 100% pure covalent bond आपको मीथेन में देखने को मिलता है। क्लियर है? तभी तो बच्चों आइसोमेरिज्म को शो करता है। क्लियर? नेक्स्ट आते हैं what determines the bond type. ठीक है, ये बच्चों बहुत ही इंपॉर्टेंट सा कॉन्सेप्ट है, जो बच्चे नीट के NEET स्टूडेंट्स हैं या जो बच्चे जेई देने वाले हैं, ठीक है ना, उन सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपको एक बहुत अच्छा सा कॉन्सेप्ट मैं बताने वाला हूँ यहाँ से, आप ध्यान देना, है ना। तो देखो मैंने यहाँ पे एक, अ, इस तरीके से एक डायग्राम लिया है, इधर से इधर बच्चों जा रहे हैं अपन, तो this is electronegativity difference के बारे में बात करेंगे और एज इट इज हम लोग बॉन्ड स्ट्रेंथ को भी इस तरीके से रिलेट करेंगे। आपको सारी बातें यहीं समझ में आएंगी। ठीक है, एक तरफ अपन ने परसेंटेज लिया है, देखो 100%, नीचे 0%, और इधर बच्चों हम लोगों ने इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वैल्यूज ले ली है। ठीक है ना, maximum electronegativity that will be 3.3 लिया अपन ने। 4 बच्चों किसकी होती है, फ्लोरीन की। तो फ्लोरीन जनरली बॉन्ड बनाएगा तो हमेशा आयोनिक ही बनाता है, कोई उसमें कंफ्यूजन नहीं है। ठीक है, अभी आप समझो यहाँ से। तो बच्चों अगर मान लो इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस अगर आपका जीरो जीरो आता है, अब ध्यान दो डिफरेंस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की बात कर रहे हैं अपन इधर से, तो अगर दो एटम्स के बीच के इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस अगर बच्चों जीरो आता है तो इसका मतलब कि उसके पास जो आपका परसेंटेज होगा ना, जो परसेंटेज इन आयोनिक करेक्टर है ना, percentage ionic character that will be 0%। जैसे C L single bond C L, कितना आयोनिक परसेंटेज होगा बेटा, 0% होगा। 0% मिलेगा आपको आयोनिक करेक्टर, पूरी तरीके से 100% ये कोवेलेंट है। अब जाते हैं थोड़ा सा ऊपर, अगर बा-, बच्चों मान लो डिफरेंस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 0.3 आता है दो एटम्स के बीच का, तो उसका पस-, उसका आपका जो करेक्टर आएगा, आपका percentage in ionic character that will be 5%, थोड़ा सा पोलर आ जाएगा। अब 0.4 से 1.7, ये हमने बात करी थी अभी, रेफरेंस लिया था, 0.4 से 1.7 अगर ये बच्चों वैल्यू आती है तो उस केस में 6% या 6% से स्टार्ट होगा, 6% से लेके वो 50% तक आपको देखने को मिलेगा आयोनिक करेक्टर। समझ में आया? क्लियर? और उसके बाद जो 1.7 से अगर अधिक डिफरेंस आ जाता है और 3.3 तक चला जाता है, उस केस में आयोनिक की वैल्यू ज्यादा हो जाएगी कोवेलेंट। अब पूरी बात समझ में आ रही है? मतलब 50% तक 50% के नीचे तक रखो आप, तो उस केस में आपको कोवेलेंट बॉन्ड की प्रॉपर्टीज मिलेगी, बट पोलरिटी आनी शुरू हो जाएगी। लेकिन 50% से आप ऊपर जा रहे हो, मतलब 1.7, ये, ये डाटा आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखो। 1.7 का डिफरेंस आता है दो एटम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का, तो उस केस में आपका कितना परसेंटेज आएगा आयोनिक करेक्टर 50%। 1.7 से ऊपर जाएँगे तो 100 आप, तो वहाँ से आपका 60%, 70%, 80% आयोनिक करेक्टर आपका डेवलप होगा। That's why molecules will be ionic, not covalent. Now it is clear. और उसी तरीके से बच्चों जैसे जैसे परसेंटेज की वैल्यू बढ़ती जाएगी, है ना, जैसे जैसे परसेंटेज की वैल्यू आपकी इंक्रीज होती जाएगी, उसी तरीके से जो बॉन्ड स्ट्रेंथ है वो भी आपका इंक्रीज होता जाएगा। तो आपको पता है कि जितने भी हमारे आयोनिक कंपाउंड्स होते हैं बच्चों, जितने भी हमारे आयोनिक कंपाउंड्स होते हैं वो क्रिस्टल फेज में होते हैं, और जिसका मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट बहुत हाई होता है, आपको पता है पहले से ही, ठीक है ना। तो वहाँ पे आपका क्या बनना है, पोलर बॉन्ड बनने वाला है, और पोलर बॉन्ड्स के केस में तो बॉन्ड स्ट्रेंथ अधिक ही होती है। सभी को बात समझ में आ रही है? यस। तो ये बॉन्ड स्ट्रेंथ, रेफरेंस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, क्या क्लियर हुआ सभी को? यस। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, what determines the bond type, और थोड़ा देखते हैं। अब देखो बच्चों यहाँ पे इवन इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन है, देखो इधर का डिस्ट्रीब्यूशन देखो, इधर का डिस्ट्रीब्यूशन देखो, दो एटम्स हैं, एक एटम्स यूँ आया, एक एटम्स यूँ गया है, तो यहाँ पे, और दूसरा क्या हो सकता है, अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन। तो यहाँ पे देखो इसका साइज देखो, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन सिर्फ इतना ही इस तरीके से हुआ है, इसका डिस्ट्रीब्यूशन कुछ इस तरीके अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन है, तो यहाँ पोलरिटी आनी शुरू हो जाएगी। और फिर बच्चों है सेपरेट इलेक्ट्रॉन क्लाउड, इसका इलेक्ट्रॉन क्लाउड अलग हो चुका है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन क्लाउड अलग हो चुका है, तो उसको बोलते हैं अपन ionic. This is ionic, this is polar covalent और this is non polar molecules. और वहाँ पे आप वैल्यू भी समझ लो रेंज के हिसाब से, ये 0.4 डिफरेंस आएगा, यहाँ पे 1.7 और लास्ट में आपका 3.3। बिल्कुल इजी है एकदम। नेक्स्ट लेते हैं, देखो बहुत मजेदार सा एक डायग्राम यहाँ पे लिया गया है फोटो, आप इसको ऑब्जर्व करो। Polar and non polar covalent bond, आप क्या समझते हो इससे? देखो एक ये पेंगुइन टाइप का है, आपको देख ही रहा होगा, देखो ये, ठीक है, इधर देखो एक भालू बैठा है, दिस इज बियर, ठीक है, मस्त तरीके से आपको मजा आ रहा होगा आपको। हाँ हाँ पोलर बियर है एग्जैक्टली। तो अब क्या हो रहा है यहाँ पे, आप सीन को समझो। ये आइसक्रीम लिया है, है ना, किस किस को आइसक्रीम पसंद है? अभी सर्दी का मौसम चल रहा है यार, किसी को भी पसंद नहीं होगी, ठीक है ना। हाँ तो अब ये क्या कर रहा है, मतलब अच्छा सा डायग्राम है, आपको अच्छा लग रहा होगा। तो ये क्या कर रहा है बच्चों, ये बियर बैठा है आराम से और बियर नहीं पी रहा है, ये आइसक्रीम को चाट रहा है मस्त तरीके से। <laughs> मजा आ गया होगा, है ना। तो देखो इसने लिखा है, इसने कहा ओ ओ yes, try to more positive, मतलब ये कह रहा है ये क्लोरीन है, सपोज दिस इज क्लोरीन, ठीक है ना। और ये जो पेंगुइन टाइप का ये चिड़िया है, इसके देखो इसके ऊपर हाइड्रोजन लिखा है। तो ये क्या कर रहा है, क्लोरीन उसकी तरफ से इलेक्ट्रॉन खींच रहा है। खींच रहा मतलब जो आइसक्रीम है ना, ice cream just like electron, हाँ सर्दी में ही खाना चाहिए। Okay okay okay, but health को ध्यान रखते हुए। तो क्या होगा, इधर से देखो वो आइसक्रीम दे रहा है मस्त, वो उधर से ले रहा है। तो ice cream is actually electrons, ice cream is actually electrons. तो पता है ना कि जब घर में दो लोग होते हैं या आप भाई बहन हो, दो, एक बड़ी बहन छोटी बहन है, तो जनरली ऐसा होता है हर किसी घर में, ठीक है ना। कोई चीज जैसे आती है शेयरिंग करने के टाइम पे अपन उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ करते हैं, थोड़ा सा हिस्सा अपन ज्यादा लेंगे, थोड़ा सा हिस्सा उसे कम देंगे, ऐसा जनरली होता है, आप भी जानते हो, ठीक है। तो वही सीन यहाँ पे चल रहा है एग्जैक्टली। तो देखो ये थोड़ा सा पावरफुल है, देखो मस्त तरीके से बैठा है एकदम हैंडसम सा पोलर बियर, तो है ना, प्यार व्यार देखो उसे कितने अच्छे लग रहे हैं खूबसूरत से। तो उसने इसे छीन लिया है, अब वो भी छीन रही है, तो वो कह रही है पोलरिटी इज, वो कह रहा है पोलरिटी इज अनफेयर। वो कह रही है कि अगर इलेक्ट्रॉन्स आप ज्यादा एक्सेप्ट कर लोगे मेरी साइड से तो यहाँ पे पोलरिटी अनफेयर हो जाएगी, इट इज रॉन्ग, है ना। और <laughs> ऐसा क्यों? बिकॉज इट इज कमजोर, बिकॉज इट इज कमजोर and is powerful, really powerful, yes polar bear really powerful, ठीक है ना, यस। तो ये, ये इजीली इलेक्ट्रॉन्स को ले पाएगा और आइसक्रीम को ले पाएगा, तो पोलरिटी यहाँ पे जनरेट हो जाएगी। Now it is clear, okay. Next और एग्जांपल देखते हैं मस्त। और देखो अभी आप, अब और मजा आने वाला है। वहाँ पे क्या हुआ था, अनइक्वल शेयरिंग, ठीक है ना। तो अनइक्वल शेयरिंग होने से पोलरिटी आ गई थी। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये देखो, ये पोलर बियर का किंग है, ठीक है ना, और ये है पोलर बियर की क्वीन। अब अच्छा रहेगा, ठीक है ना। हम्म, अब इधर किंग है उधर क्वीन है, तो फिर जस्ट थोड़ा सा अपन ने ऐसे रिलेशन ले लिया है, परफेक्ट। अभी तो मजा आ गया, नहीं? तो अभी क्या कर रहा है वो, ये किंग है और ये क्वीन है, तो आपको पता है कि इक्वल दोनों के पास पावर, पावर बच्चों कैसी है, बराबर। जिसके पास जो पावर है किंग के पास, वो वही पावर ऐसे बच्चों क्वीन के पास भी है, तो दोनों की पावर बराबर। अगर पावर बराबर होगा तो अब देखो इसमें आइसक्रीम देखो, एक ये रखा है सेट, एक ये रखा है, एक ये रखा है, है ना। और आपको ध्यान से दिख रहा होगा कि ये जो किंग है ना वो इसको, इसको कर, कर रहा है, इसको ले रहा है, और ये देखो क्वीन यहाँ से कर रही है। समझ में आ रहा है? तो ऑब्वियसली क्वीन हमेशा ऊपर ही होती है, आप जानते हो, है ना। तो अब यहाँ पे अगर दोनों की पावर इक्वल है तो उस केस में आपको मिलेगा नॉन पोलर कोवेलेंट बॉन्ड। मतलब यहाँ पे आपको जो कोवेलेंट बॉन्ड मिलेगा वो उसके पास पोलरिटी नहीं होगी। बात समझ में आई? तो लिखा भी है, पढ़ो जरा ऊपर आप पढ़ो। Because the elements have such varying electronegativities and can bond is many different combinations. So there is a, so there is a really uh, continuous of, uh, continuum of polarity in bonding. So we can break the continuum down the three categories. ठीक है, उन्हीं कैटेगरीज को अपन ने पढ़ा। पहले कैटेगरीज वो, सेकंड कैटेगरी है, तीसरी कैटेगरी आपकी देखो ये है। ये देखो बेचारी छोटी सी कमजोर सी पेंगुइन, ठीक है, बेचारी चोंच छोटी सी है, उसी को मार रही है बार बार आइसक्रीम को लेने के लिए। क्या कमाल की फाइट है। पावर बच्चों यहाँ भी बराबर है, तो नो डाउट ये भी आपका नॉन पोलर कोवालेंट बॉन्ड ही होगा, लाइक ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन बच्चों ऐसे है, तो यहाँ पे दोनों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बराबर, तो दिस इज आल्सो एनसीबी और this is also NCB. Clear हुआ सभी को? यस। तो नीचे पढ़ लेते हैं। The clearest example of non-polar covalent bonds are those between identical atoms such as H2, N2, N2 मतलब बच्चों N ट्रिपल बॉन्ड। बच्चे सोचते हैं कि सर ट्रिपल बॉन्ड है पोलरिटी आ जाएगी, नो, कभी पोलरिटी नहीं आएगी बिकॉज दोनों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बराबर है। O2, Cl2 bonds between atoms nearly the same electronegativity values such as carbon and hydrogen is also the considerable non-polar bond. मजा आया सभी को? ओके, नेक्स्ट फिर से देख लो एक बार और पोलर भाई साहब को, फिर फिर से वही कहानी है। <laughs> ये देखो मस्त तरीके से काम कर रही है बेचारी, खींच रही है, है ना। तो एच एफ के साथ देखो पार्शियल यहाँ पे positive charge partial negative charge आने वाला है बिकॉज दोनों की पावर अलग अलग है, ठीक है ना। यस, तो डिफरेंस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी आप यहाँ से डिफाइन कर सकते हो। और देखो एक मजेदार आयनिक बॉन्ड के बारे में नेक्स्ट डायग्राम देखते हैं अपन, आयनिक बॉन्ड। तो आयनिक बॉन्ड के साथ बच्चों देखो कुछ नया सीन हो रहा है। क्या हो रहा है पहचानो। इसने ये किया है कि सीएल बच्चों, सीएल ये पोलर बियर है, ठीक है। सीएल जो है ना chlorine, this is polar bear actually. और सामने से ये देखो, ये आपको पेंगुइन कुछ चिड़िया दिख रही है, आपकी सोडियम है। तो सोडियम से इलेक्ट्रॉन इसने खींच लिया है सीएल ने, और खींचने के बाद was electron, electron is ice cream, electron खींच लिया और भाग रहा है देखो, है ना, दौड़े जा रहा है इधर से इधर, और ये बेचारी पीछे से भाग रही है। तो वो कह रही है come back mister, please come back. वो कह रही है, वो कह रहा है नो, अब तो मैं आगे ही भागूँगा बिकॉज मेरे हाथ में क्या है, पावर है, इलेक्ट्रॉन है मेरे हाथ में, तो मैं वापस नहीं आऊँगा, ठीक है। तो आयनिक बॉन्ड में यही होता है एग्जैक्टली। समझ में आया सभी को? तो ये पढ़ते हैं इसको। A large difference in electronegativity result in the winner, लिखा ना, result in the winner takes all situations of ionic bonding. The more electronegativity atoms take the bonding electrons and becomes a negative ion, while the other atoms become the positive charge. The opposite charge on the ions attract each other. So difference electronegativity must be greater than 1.7. तो डेफिनेटली बच्चों वहाँ पे मिलेगा आपको आयोनिक बॉन्ड या पोलर बॉन्ड आपको देखने को मिलेगा। ये बात सभी को समझ में आई। नेक्स्ट देखते हैं अपन लोग यहाँ पे एक डायग्राम से, ग्राफ से भी समझते हैं बच्चों। ये देखो है परसेंटेज आयोनिक करेक्टर, ठीक है ना, वाई एक्सिस पे, और एक्स एक्सिस पे लिया हमने डिफरेंस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ठीक है, डिफरेंस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। तो ग्राफ को फटाफट से ऑब्जर्व कर लो आप।
अगर बच्चों हंड्रेड परसेंट आयोनिक करेक्टर होगा ना तो देखो ग्राफ कुछ यूँ ही जाता है। ये ग्राफ एडवांस के लेवल का हो सकता है, आपका ग्राफ यूँ जाएगा इस तरीके से। सिंपल सा है, आपको समझ में आ गया होगा। 0.5 फिर 1.5 डिफरेंस इलेक्ट्रोनेगेटिव जैसे बढ़ती जाएगी तो बच्चों देखो यहाँ पे 1.7 पकड़ेंगे तो यहाँ पे कोवेलेंट करेक्टर, उससे ऊपर जाएँगे तो आयोनिक बिल ग्रेटर, नीचे आएँगे तो बच्चों क्या होगा, covalent character will greater as compare to ionic character, है ना, और उसको यहाँ पे भी रिप्रेजेंट किया गया। ग्राफ क्लियर हुआ सभी को? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ से। Calculate the percentage ionic character of carbon chlorine bond in CCl4 if all the electronegativity, if the electronegativity of carbon and chlorine, carbon के बच्चों दे रखी है 2.5 and for the chlorine is 3.0। तो बच्चों इसके लिए एक फॉर्मूला आता है, हेनरी स्मिथ फॉर्मूला। जब भी कभी भी किसी भी क्वेश्चन के अंदर बच्चों इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वैल्यूज दे रखी हो तो please use Henry Smith equation. तो हेनरी इक्वेशन बच्चों क्या कहती है कि percentage ionic character in covalent compound कितना होगा, तो फॉर्मूला बच्चों 16 मॉड में है difference electronegativity X C minus X B plus 3.5 या 35 भी कर देते हैं बाद में वो, ठीक है, एंगस्ट्रॉम और पिकोमीटर का रिलेशन होता है। और यहाँ पे मॉड में आपका x माइनस एक्स बी का होल स्क्वायर, ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है। सभी को समझ में आ गया? तो बच्चों फटाफट डिफरेंस निकालो। तो 16 डिफरेंस कितना आएगा यहाँ से, 3.0 माइनस 2.5, 0.5, तो देखो वो ही आ गया। प्लस यहाँ से उन्होंने लिया है 35 करके, वो परसेंटेज में निकालने के लिए ठीक है 3.4 भी कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं थी। डिवाइड बाई नीचे कितना आएगा, तो यहाँ पे बच्चों डिफरेंस कितना आएगा, ये 0.5 आएगा, है ना। और 0.5 का अपन स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा, 2.5 हो जाएगा, ठीक है। अरे बात सभी को समझ में आ रही है, ठीक है। या फिर वो जो वैल्यूज दे रखी है उसको मैं वन डिवाइड बाई फोर के टर्म में यहाँ पे लिख दिया है ऐसे करके ना, वन डिवाइड बाई फोर, वो डिफरेंस नीचे यहाँ पे, तो वन बाई फोर का मतलब क्या होगा, जीरो पॉइंट टू फाइव जाएगा ना इस तरीके से, ठीक है ना। इसे कैंसिल करेंगे जीरो पॉइंट टू फाइव, वो इसी ढंग से लिखा है। और फिर अपन यहाँ से sixteen to zero point five eight, बाकी ये वैल्यूज इसको अपन ऐड करेंगे तो ये वैल्यूज आपको निकल के आ जाएगी। तो percentage ionic character is this, ठीक है। ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, ये फॉर्मूला आप ध्यान रखो, इस फॉर्मूले से हम बिल्कुल आसानी से क्वेश्चंस के आंसर निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the compound which contains both ionic and covalent bond. Ionic covalent bond कहाँ कहाँ देखने को मिलेगा? तो पहले वाले में देखो, इसमें देखो क्लोरोफॉर्म दे रखा है C S C L three और कार्बन टेट्राक्लोराइड, ये तो बच्चों कोवेलेंट होगा, कार्बन आ गया, ओनली कोवेलेंट होगा। यहाँ देखो के सी एल में क्या होगा, आयोनिक बॉन्ड होगा, और A L C L three में क्या होगा, एल्यूमिनियम आ गया ना, तीन इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो आयोनिक ही होगा, बोथ आर आयोनिक।
ये भी नहीं होगा। केशियन एंड NaOH, तो केशियन में कार्बन आया बच्चों, तो केशियन ऐसे बनता है जिसमें कार्बन, कार्बन और नाइट्रोजन, कार्बन के पास और पोटेशियम के पास बच्चों आयोनिक डेवलप होता है और कार्बन नाइट्रोजन के पास कोवेलेंट आता है। देखो ये कोवेलेंट है, ये आयोनिक है, समझ में आ गया। NaOH की बच्चों बात करी जाए तो सोडियम और ऑक्सीजन के बीच में क्या होगा, आयोनिक, बट ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बीच में क्या होगा, कोवेलेंट। तो कौन सा आंसर सही होगा, सी ऑप्शन इज करेक्ट। समझ में आया सभी को? यस। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट बच्चों आता है फजान रूल। तो फजान रूल देखो यहाँ पे क्या कर रहा है कि बच्चों कोई भी 100% आयोनिक कंपाउंड होता ही नहीं है। नेचर में कोई भी कंपाउंड 100% आयोनिक नहीं है, कोई भी कंपाउंड 100% कोवेलेंट नहीं होता है, ठीक है। तो 100% आयोनिक कंपाउंड में फजान रूल बच्चों वर्क नहीं करता है, ठीक है। तो there is no compound which 100% ionic और 100% कोवेलेंट, ऐसा कोई भी कंपाउंड नेचर में अवेलेबल नहीं है। अगर 100% आयोनिक आपको दे रखा है तो आप फजान रूल को लगा नहीं सकते हो। द फजान रूल वही है, पोलराइजिंग पावर, पोलराइजेबिलिटी, समझ में आ गया। Fajans rule is this. What is Fajans rule? Fajans rule क्या करता है कि जो आपके आयोनिक कंपाउंड्स हैं उनके अंदर कोवेलेंट कैरेक्टर कितना होगा, defined by Fajans rule. But dipole moment क्या करता है, डाइपोल मोमेंट क्या करता है, वो आपकी पोलरिटी को डिफाइन करता है। बात समझ में आ रही किसमें, कोवेलेंट कंपाउंड के अंदर। फजान क्या करता है, ये आपके आयोनिक कंपाउंड में कितना आपका परसेंटेज कोवेलेंट कैरेक्टर होगा, percentage covalent character defined by Fajans rule. और डाइपोल मोमेंट बच्चों क्या करता है कि किसी भी कोवेलेंट कंपाउंड के अंदर आयोनिक कैरेक्टर कितना है वो करता है डाइपोल मोमेंट। ये मैं बहुत बार बता चुका हूँ क्लास में, ठीक है। तो Fajans rule, polarization of anions by cations, anion का पोलराइजेशन होने वाला है, कौन करेगा, कैटायन। समझ में आ गया। तो देखो कहाँ पे पोलराइजेशन आपको प्रॉपर दिख रहा है, बताओ मुझे जल्दी से। यहाँ पे कैटायन का चार्ज है, एनायन का चार्ज है। यहाँ पे है polarization of anion by cation, फिर है पोलराइजेशन, पोलराइजेशन ग्रेजुअली इंक्रीज। तो पोलराइजेशन जहाँ पे ज्यादा, कोवेलेंट कैरेक्टर भी ज्यादा, ठीक है। अगर कोवेलेंट कैरेक्टर ज्यादा तो न्यूट्रलाइजेशन भी बच्चों क्या होता है, ज्यादा होगा। But ionic character is inversely proportional, ये हम लोगों ने पहले ही दे रख, देख रखा है अभी, ठीक है। यस, तो कंडीशन आप देख लो एक बार, फजान रूल क्या है एक्सटेंट ऑफ पोलराइजेशन डिफाइन करने के लिए। कैटायन बच्चों कैसा होना चाहिए, स्मॉल साइज का, एनायन कैसा होना चाहिए, लार्ज साइज का। चार्ज की बात करें तो कैटायन पे चार्ज मैक्सिमम होना चाहिए, चार्ज डेंसिटी, इसके पास भी चार्ज मैक्सिमम होना चाहिए। बट स्यूडो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की अगर बात करी जाए तो स्यूडो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बच्चों क्या है, वो 18 इलेक्ट्रॉन सिस्टम हम लोगों ने पढ़ा है ना, डी ब्लॉक के एलिमेंट शो करते हैं, उनके साथ की कहानी है ये। तो वहाँ पे आपको जैसे इनर्ट, जो इनर्ट गैसेस हैं वो भी शो नहीं करती हैं, कोई पोलराइजेशन वगैरह उसमें कोई चा-, चांसेस ही नहीं है आपके, ठीक है ना। वहाँ पे कोई पोलराइजेबिलिटी नहीं, कोई पोलराइजेशन नहीं, बिकॉज वो ऑलरेडी इनर्ट है, ठीक है। लेकिन जब मैं बात करता हूँ pseudo electronic configuration like this, है जैसे क्रोमियम का है, जैसे आपका कॉपर प्लस टू है, सिल्वर प्लस वन है, कैडमियम प्लस टू है, मर्करी प्लस वन है, तो उन केस में polarization directly proportional to covalent character. और निकालेंगे बच्चों आंसर अपन radius of anion divide radius of cation और Q one Q two charge के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ठीक है। तो ये थोड़ा सा आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। ओके, तो फजान रूल को हम लोग पढ़ेंगे नेक्स्ट कल, ठीक है। तो आज के सेशन अपन यही फिनिश करते हैं। Okay students, thank you.